Sarkari syllabus यूट्यूब चैनल पर और अभी हम बात करने वाले हैं DRDO में आई हुई एक भर्ती के बारे में। देखिए, ये भर्ती एक तरह से ऐसा नहीं कि नौकरी वाली भर्ती है, ये है आपका apprenticeship की। अगर आपने डिग्री, diploma या कोई बीएससी, बीए, बीकॉम कुछ ऐसा करके रखा है और आप बैठे हो तो आप कुछ ना कुछ करिए। उससे अच्छा है कि आप DRDO जैसे संस्थान में आप apprenticeship कर लिए, आपको महीने का कुछ छात्रवृत्ति मिलेगी, हालांकि वो बहुत कम रहती है, नौ दस हज़ार के आसपास रहती है, लेकिन आपका काम चल जाएगा, ठीक है। आप मान लो अकेले हैं रहने वाले और आप जा रहे हो बेंगलोर वगैरह में, ठीक है, और वहाँ जाके आपको रहना है तो आप दो तीन बच्चे मिल के रह सकते हो आराम से। और DRDO जैसे उच्चतम संस्थान भारत में जो कि कमी है ऐसे, आप वहाँ से कुछ ना कुछ अर्न कर सकते हो, सीख सकते हो, ठीक है। अब देखेंगे इसके बारे में कौन-कौन बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। apprenticeship की ये भर्ती है, ठीक है। तो ये जो भर्ती है वो DRDO जैसे ऑर्गेनाइजेशन में ही है, गैस टरबाइन रिसर्च एस्टेब्लिशमेंट में जो पर्टिकुलर जो हाँ आप काम करेंगे उसका नाम यह है गैस टरबाइन अनुसंधान संस्थान, ठीक है। और ये जो आता है संस्थान, ये है DRDO के अंतर्गत में ही आता है, defence research and development organisation जिसे आप DRDO कहते हैं, ठीक है, रक्षा मंत्रालय के अंतर्गत में है और बेंगलोर में है। तो आपकी जो रहने वाली, जहां आप सीखने वाले हैं, जहां आपकी apprenticeship होगी वो बेंगलोर में ही होने वाली है, ठीक है। इसके बारे में जो ज़रूरी चीज़ें हैं हम उनके बारे में यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। आपको अपना ऑनलाइन फॉर्म भरना है, आप R S C dot government dot in पर जाकर भी भर सकते हो और D R D O dot government dot in पर जाकर भी भर सकते हो। अब इसमें कौन-कौन बच्चे फॉर्म भर सकते हैं आप यहाँ से देख सकते हो कि ग्रेजुएट जिन्होंने किया है इंजीनियरिंग से बी बी टेक या ग्रेजुएट जो नॉन इंजीनियरिंग है जैसे कि B com, B S C, B A, B C A, B B A वगैरह, और diploma और ITI वाले तो भर ही सकते हैं, ठीक है। तो बी टेक और ITI वालों के लिए तो जनरली होता ही रहता है diploma वालों के लिए, लेकिन इसमें क्या है कि जो नॉर्मल बच्चे हैं जैसे कि जिन्होंने किया है बी ए किया है, बी एस सी किया है, बी कॉम किया है, बी सी ए किया है, बी बी किया है, तो ऐसे बच्चों के लिए भी इसमें जो है ना निकाली गई कुछ पद हैं, आप जाके चेकआउट कर सकते हो, देख सकते हो, ठीक है। तो चलिए हम देखते हैं एक एक करके और आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने की श्रृंखला में सबसे पहले हम देख लेते हैं आपके जो है ना ग्रेजुएट apprenticeship जो इंजीनियरिंग वाले बैकग्राउंड जिन्होंने बी बी टेक करके रखा है, ऐसे बच्चों के लिए कितनी क्या सीटें हैं इसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। तो देखो यहाँ से ये जो आपको दिखा रहा हूँ, ये अभी जो बता रहा हूँ ये सिर्फ और सिर्फ बी बी टेक वालों के लिए है, ठीक है। सबसे पहले आता है मैकेनिकल प्रोडक्शन वालों के लिए, टोटल तीस वैकेंसी है। उम्र सीमा सबके लिए बराबर है बी बी टेक वालों के लिए, आप देख लो मिनिमम अठारह साल और मैक्सिमम आपके सामने है। अनरिजर्व के लिए सत्ताईस साल, ओबीसी के लिए तीस साल, एस सी एस टी बत्तीस, फिजिकली हैंडीकैप्ड सैंतीस साल, ठीक है। और आपके पास में क्या होना चाहिए, डिग्री होनी चाहिए कंसर्न आपके जो है ब्रांच जिससे आप जा रहे हो, ठीक है। तो ये चीज़ ज़रूरी थी, इसके बारे में हमने यहाँ से देख लिया। अब सेम वाइज एरोनॉटिकल के लिए आप देख सकते हो, एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग, इलेक्ट्रॉनिक्स वालों के लिए देख सकते हो, और इसके नीचे आपके कंप्यूटर साइंस वाले हैं, तो कंप्यूटर साइंस वालों के लिए पंद्रह वैकेंसी है, मेटलर्जी के लिए चार वैकेंसी आप यहाँ से देख सकते हो, ठीक है, और सिविल इंजीनियरिंग वालों के लिए एक वैकेंसी। तो इस, इस तरह अगर देखें तो बीटेक वालों के लिए पचहत्तर वैकेंसी होगी। तो अठारह साल मिनिमम उम्र सीमा है, अठारह से जनरल वालों के लिए सत्ताईस है, तो अठारह सत्ताईस साल का डिग्री होल्डर बी बीटेक वाले आप इसमें फॉर्म भरो दबा के, ठीक है। और बहुत ज़्यादा चांसेस है कि आपका हो ही जाएगा, ठीक है। और लेकिन बी बीटेक वालों के लिए और ITI वालों के लिए थोड़ा सा कंपटीशन हो जाता है, बाकी लोग तो अप्लाई नहीं करते हैं। लेकिन अगर आपको सीखना चाहते हो और बैठे हो अभी किसी जॉब वगैरह की तैयारी नहीं कर रहे हो तो आप ज़रूर अप्लाई करो, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, ठीक है।
आप देख लेते हैं जो नॉन इंजीनियरिंग ग्रेजुएट हैं, जैसे कि बीएससी है, बीकॉम है, जिसके पास में बीबीए है, बीसीए, तो उनके लिए क्या है। देखिए बीकॉम वालों के लिए दस वैकेंसी है, ठीक है। BSc chemistry physics physics chemistry math वालों के लिए पाँच वैकेंसी है, ठीक है। मिनिमम अठारह से सत्ताईस साल वही उम्र सीमा और डिग्री आपके पास में होनी चाहिए कंसर्न सब्जेक्ट में, ठीक है। तो बीकॉम वालों के लिए दस हैं और बीएससी वालों के लिए पाँच हैं और यहाँ से बीए वालों के लिए आप देख सकते हो कि पाँच ही हैं, बहुत ज़्यादा नहीं है। इंग्लिश, हिस्ट्री, फाइनेंस और जो है ना बैंकिंग वालों के लिए बीसीए के लिए पाँच हैं, बीबी के लिए पाँच हैं, ठीक है। और उम्र सीमा वही अठारह सत्ताईस मैंने बता दी और डिग्री आपके पास में होनी चाहिए तो आप इसमें फॉर्म भर सकते हो। टोटल तीस सीटें थी नॉन इंजीनियरिंग ग्रेजुएट के लिए। अब हम देख लेते हैं diploma वालों के लिए। diploma वालों के लिए रहती हैं सीटें, मैकेनिकल वालों के लिए दस सीटें हैं, मिनिमम एज वही है अठारह से सत्ताईस ही है, diploma आपके पास में होना चाहिए, ठीक है, ये इनकी शर्त है। इलेक्ट्रिकल वालों के लिए सात है, ठीक है, कंप्यूटर साइंस वालों के लिए तीन है, ठीक है। और आगे देख तो टोटल इतनी ही वैकेंसी है, टोटल वैकेंसी बीस होगी diploma वालों के लिए। अब थोड़ी सी ज़्यादा भर्ती आपको मिलेगी ITI वालों के लिए देखने के लिए। ITI वालों के लिए क्या है, आप कंसर्न ट्रेड में आपके पास में ITI का सर्टिफिकेट होना चाहिए, ठीक है, और अठारह से सत्ताईस साल आपकी उम्र सीमा होनी चाहिए, रिजर्व कैटेगरी को छूट मिलती है, ठीक है। और उम्र सीमा, डेट वगैरह हर चीज़ की गणना होगी नौ अप्रैल दो हज़ार तेईस से, ठीक है। फॉर्म भरने की जो अंतिम तिथि है उससे ही आपकी गणना की जाएगी। तो टोटल सीटें ये देखी हैं तो पच्चीस सीटें हैं, तो ITI वालों के लिए भी कम सीटें हैं, तो सबसे ज़्यादा सीटें तो बीटेक होल्डर वालों के लिए हो गई, ठीक है। ये हमने देख लिया। अब हम थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, जो ज़रूरी चीज़ें हैं उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। आगे बढ़ने की श्रृंखला में सबसे पहले फॉर्म कहाँ भरोगे मैंने आपको बताया, आप यहाँ से देख सकते हो। ऊपर मैंने वेबसाइट बताई थी D R D O dot government dot in, और जो ना आपको रजिस्ट्रेशन भी करना पड़ेगा। अगर आप बी बी टेक होल्डर हो तो आप N A T S dot education dot government dot in पर जाकर रजिस्ट्रेशन करो, और ITI holder हो तो आप W W W dot apprenticeship India dot O R G पर जाकर रजिस्ट्रेशन करना होगा और DRDO अपना फॉर्म भरना होगा। दो तरह के आपके फॉर्म भरने हैं, ठीक है। आगे देख लेते हैं कि जो बी बी टेक वाले हैं और जो B A, B B A, B C A वाले हैं, उन्होंने अपनी डिग्री जो है 2021, 2022, 2023 में करी होनी चाहिए, पास्ट थ्री ईयर्स। अगर इससे पुरानी है तो आप apprenticeship में भाग नहीं ले सकते हो, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। और ITI वाले कभी भी हो, कितनी कभी की भी डिग्री हो, आप इसमें फॉर्म भर सकते हो। ITI वालों के लिए खुली छूट है, ठीक है। और आगे बढ़ने की श्रृंखला में हम चीज़ों को देखते हुए चलते हैं। और एक चीज़ बता दूं कि जिन्होंने रेगुलर किया है, जैसे किसी ने बीए किया है, ठीक है, बीबीए किया है, तो ये कोर्स क्या है कि प्राइवेट भी हो जाता है, डिस्टेंस लर्निंग से भी हो जाता है। तो इसमें सिर्फ रेगुलर जिन्होंने किया वही बच्चे इसमें अप्लाई कर सकते हैं। थोड़ा सा और देख लेते हैं। और देखो कोई टी ए डी ए कोई अलग से सैलरी वगैरह आपको इसमें नहीं मिलने वाली जब आप apprenticeship आपकी कोर्स, ठीक है। आप ये apprenticeship करते हैं तो आपको कितना रुपया मिलेगा पर महीने का, तो इंजीनियरिंग स्ट्रीम वाले देख लो उनको नौ हज़ार रुपये मिलेगा, ठीक है। और diploma वालों को आठ हज़ार मिलेगा, ITI वालों को सात हज़ार मिलेगा। अब बच्चे कौन, बीबीए वाले, बीसीए वाले, बीए वाले, उनको नौ हज़ार रुपये प्रति महीने मिलेगा। तो देखो इसके अलावा आपको कोई पैसा नहीं मिलेगा।
अब सोचो बेंगलोर जैसे शहर में जाकर आपका नौ हज़ार में कैसे गुजारा होगा। तो देखिए आपके साथ और भी साथ में होंगे बच्चे, ठीक है, लड़के और लड़कियाँ दोनों ही फॉर्म भर सकते हैं, और भी बच्चे रहेंगे, जैसे मान लो दो तीन बच्चे हो गए तो आप जो है ना एक साथ एक जगह लो और आप जो है ना वहाँ आपका रेंट भी थोड़ा सही पड़ेगा और वहाँ रह के अपना जो है ना खाने पीने खाने पीने और रहने का जुगाड़ी करना है, बाकी यहाँ सीखने जाना है, ठीक है। और नहीं खर्चा चल पा रहा है, आपको apprenticeship कर रहे हो, कोई नौकरी तो है नहीं कि आपको जो ना वहाँ रगड़ देंगे दस दस बारह बारह घंटे, तो आप वहाँ सीख रहे हो तो आप जो ना कुछ और पार्ट टाइम वगैरह काम भी कर सकते हो, आप कोचिंग वगैरह भी पढ़ा सकते हो, ठीक है। सिलेक्शन प्रोसीजर की बात करें तो अगर बहुत ज़्यादा बच्चे रहते हैं तो ये रिटन टेस्ट वगैरह करवा सकते हैं, ठीक है, या इंटरव्यू कंडक्ट करवा सकते हैं। अगर बहुत ज़्यादा बच्चों ने फॉर्म नहीं भरा तो सिर्फ मेरिट बेस पे ये हो जाएगा आपका, ठीक, सिर्फ मेरिट बेस पे। अब मेरिट किसकी ली जाएगी, फाइनल जो आपके जैसे डिग्री से जा रहे हो तो डिग्री की आपका लिए जाएगी, diploma से जा रहे हो तो diploma की मेरिट, ITI वालों की ITI की मेरिट, ठीक है। मेरिट बेस पे मोस्टली जो है ना मेरिट के बेस पे सिलेक्शन हो जाते हैं। अगर बहुत ज़्यादा बच्चे रहते हैं तो ये रिटन एग्जाम या इंटरव्यू कंडक्ट करा सकते हैं। अब ये आपको कैसे पता चलेगा कि आपका रिटन एग्जाम होगा कि क्या होगा, ये आपकी जो जीमेल आप फॉर्म भरोगे ना अपना, तो जो जीमेल दोगे उस पर सब जो है ना ये डाटा आपको भेज देंगे, ठीक है, कि हाँ भाई इंटरव्यू इसका होने वाला, फला डेट को ये होगा, ठीक है। आपका मेरिट लिस्ट ड्रॉ की गई है और मेरिट लिस्ट में आपका नाम आ गया है, ये बच्चों सेलेक्टेड है, तो आपको पता चल जाएगा। तो मेल आईडी आपको अच्छे से देना है, ऐसी देना है जो काम करती रहे, क्योंकि ये संस्थान ऐसे नहीं कि आपको फ़ोन कर करके आपको ऐसा करेंगे, आपको मेल पर ही सारा सब कुछ मिल जाने वाला है, ठीक है। वेबसाइट मैंने आपको बता दी। How to apply की बात करें तो आप इन दोनों पर जाकर आप अपना अप्लाई कर सकते हो। साथ ही साथ apprenticeship के लिए आपको रजिस्ट्रेशन भी करना पड़ेगा, जो कि मैंने आपको पहले ही बता दिया था, ठीक है। दोनों के लिए अलग अलग रजिस्ट्रेशन की वेबसाइट थी, आप जाके वहाँ रजिस्ट्रेशन वगैरह कर सकते हो, ठीक है। आप देख सकते हैं कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स मैं आपको बता देता हूँ कि आपके जो फॉर्म भरने की अंतिम तिथि है नौ तारीख, तो नौ अप्रैल के पहले पहले आप अपना फॉर्म भर दीजिएगा, ठीक है। और इसमें कोई फॉर्म फीस वगैरह लग नहीं रही है। और जो है ना आपकी डेट जो आपकी है, जो शॉर्ट लिस्ट होने की जो डेट है वो आपकी तेईस अप्रैल तक आपको जो है ना पता चल जाएगा, ठीक है। पब्लिशिंग ऑफ जो आपकी मेरिट लिस्ट वगैरह रहेगी तो तेईस अप्रैल आपको पता चल जाएगा। और फाइनली सिलेक्शन आपका जो है ना सोलह मई तक ये लोग बता देंगे आपको जो है ना, और आपका जो है ना apprenticeship जो ज्वाइनिंग है वो अभी सत्ताईस मई से हो जाएगी। तो मतलब कहने का है आपका चल रहा है ये मार्च जो है, ठीक है, और ये मार्च जस्ट ख़त्म होने वाला है, मार्च अप्रैल मई, मतलब करीब दो महीने और लगेंगे, आपकी जो है ना ज्वाइनिंग हो जाएगी, आप apprenticeship में कुछ ना कुछ जाके सीखोगे, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई, इंपॉर्टेंट डेट्स वगैरह थी, इसके बारे में हमने यहाँ से डिस्कस कर लिया। तो उम्मीद करता हूँ इस apprenticeship की भर्ती के बारे में हमने जो ज़रूरी जानकारी थी वो हमने आपको बता दी है। और हाँ देखो, खाली बैठने से अच्छा कुछ करो, ठीक है। आप किसी बड़े ऑर्गेनाइजेशन में जाओगे, मान लीजिए आपने बीकॉम करके रखा है, ठीक है, आपके पास अकाउंटिंग की नॉलेज है आपके पास में, ठीक है, तो वहाँ जाओगे इतना बड़ा ऑर्गेनाइजेशन किस तरह से फंक्शन करता है, क्या अकाउंटिंग की जिम्मेदारी होती है, कैसे क्या हैंडल करना होता है, आप प्रैक्टिकली सीखोगे जाके, ठीक है। अब एक बार आपने DRDO में काम कर लिया मान लीजिए, ठीक है, तो कोई भी प्राइवेट संस्थान है, आप वहाँ पर जाइए और दिखाइए अपना बायोडाटा कि हमने यहाँ यहाँ काम किया है, ये एक्सपीरियंस है। तो भाई जहाँ DRDO का नाम रहता है, आपको जो ना उम्दा रखा जाता है, मतलब आपके सिलेक्शन के चांसेस बढ़ जाएंगे, ठीक है। तो आपके सिलेक्शन चांसेस बढ़ जाएंगे तो आप कहीं प्राइवेट संस्थानों में बाद में काम कर सकते हो। और देखिए अगर आप टैलेंटेड हैं तो मैं तो कहता हूँ गवर्नमेंट की तरफ कम ही रुझान रखो, प्राइवेट की तरफ, क्योंकि टैलेंटेड क्या आदमी उसके पास नित नए नूतन नए विचार आते हैं, ठीक है। और गवर्नमेंट में क्या जाके ठप हो जाता है आदमी, ठीक है, बस बैठे अपना चेयर डाले जो है ना दस रुपये बीस रुपये जहाँ से आए अपना आए आए काम चल रहा है, ठीक है। लेकिन प्राइवेट में क्या आदमी अपना दिमाग चलाता है, ठीक है, और उन्नत से उन्नत विचारों की तरफ जाता है और अपना प्रमोशन भी पाता है अच्छी अच्छी। तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि आप जो है ना ज़रूर फॉर्म भरो, खाली बैठे हो ज़रूर करो, कुछ ना कुछ एक्सपीरियंस मिलेगा और फ्यूचर में ये आपके काम आएगा। तो अगर कुछ और जानना पूछना चाहते हो तो हमें कमेंट करो इस वीडियो के नीचे, हम आपसे मिलते हैं अगले में, तब तक के लिए वंदे मातरम।